दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है why only aluminium wire use in transmission line. मतलब कि हमारी जो ट्रांसमिशन की लाइन होती है उस पर हम एल्यूमिनियम वायर को ही क्यों उपयोग में लेते हैं। दोस्तों, यह क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू के नज़रिए से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ हम सभी को यह पता है कि हमारी चाहे ट्रांसमिशन की लाइन हो या फिर हमारा कोई भी इलेक्ट्रिकल का वायर हो, उस वायर को हम उपयोग में क्यों लेते हैं। उस वायर को हम इसीलिए उपयोग में लेते हैं ताकि हमारा जो करंट है वो करंट आसानी से फ्लो हो जाए। तो हम ऐसे वायर को उपयोग में लेते हैं जिसके अंदर हमारा करंट आसानी से गुजर जाए, उसमें कोई रुकावट ना हो। तो हमारे जितने भी मटेरियल है तो उन सभी मटेरियल्स के अंदर हमारी सबसे ज़्यादा कंडक्टिविटी किसकी है, मतलब सबसे आसानी से करंट किसमें से फ्लो हो जाता है, ये क्वेश्चन भी आपसे इंटरव्यू के अंदर पूछा जा सकता है। तो दोस्तों, इसके अंदर सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है हमारे सिल्वर का, मतलब चांदी। चांदी एक ऐसा पदार्थ है इसके अंदर करंट बिल्कुल आसानी से गुजर जाता है। और अगर आपसे इंटरव्यू के अंदर टॉप फाइव पूछा जाए, मतलब हाईएस्ट कंडक्टिविटी वाले मटेरियल के नाम बताइए पांच, तो आपको सबसे पहला जो नाम आता है वो हमारा सिल्वर का आता है, आपको यह बताना है। इसके बाद में हमारा कॉपर आता है, फिर गोल्ड आता है, फिर आता है एल्यूमिनियम। इसके बाद में क्या आता है, इसके बाद में हमारा जिंक और आयरन आता है। जिंक का मतलब हमारा जस्ता होता है और आयरन का मतलब हम सभी को पता है लोहा। तो इन सभी में सबसे पहले नंबर पर चांदी है। पर हम सभी को पता है चांदी की कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर हम एक किलो चांदी की कीमत को जाने तो तकरीबन ये हमारे चालीस हज़ार रुपये के जी आता है। इसके अलावा अगर हम कॉपर की बात करें तो कॉपर हमारा लगभग पाँच सौ रुपये के जी मिल जाता है। जबकि अगर हम गोल्ड मतलब सोने की बात करें तो एक किलो सोने के लिए तो हमको करीब चालीस लाख रुपए देने पड़ेंगे। और अगर वहीं एल्यूमिनियम की बात करें तो एल्यूमिनियम हमारा करीब सौ से डेढ़ सौ रुपये किलो में हमको मिल जाता है। तो दोस्तों, इस पॉइंट से हमको यह पता चलता है कि हम कॉपर और एल्यूमिनियम के वायर को ही ज़्यादा उपयोग में क्यों लेते हैं, क्योंकि इन दोनों की जो कीमत है वो कीमत हमारी काफ़ी कम होती है। जबकि अगर हम सिल्वर और गोल्ड की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। पर अब हम बात करेंगे कि TRANSMISSION LINE में हम एल्यूमिनियम को ही क्यों उपयोग में ले रहे हैं। तो दोस्तों, नंबर वन हम बात कर लेते हैं रेजिस्टेंस से। रेजिस्टेंस का अर्थ इतना सा है, अगर किसी वायर का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो उसमें करंट उतना मुश्किल से फ्लो होगा। तो हमारा जो कॉपर है उस कॉपर का, जैसे मैंने आपको पहले बताया, उसकी कंडक्टिविटी काफ़ी अच्छी होती है, मतलब इस कॉपर का जो रेजिस्टेंस होता है वो रेजिस्टेंस कम होता है हमारे एल्यूमिनियम के मुकाबले। अभी हम एल्यूमिनियम और कॉपर में डिफरेंस को जानेंगे और साथ साथ यह जानेंगे कि हम एल्यूमिनियम को ही क्यों उपयोग में ले रहे हैं। तो रेजिस्टेंस के मामले में बात करें तो हमारे जो कॉपर का रेजिस्टेंस होता है उस कॉपर के रेजिस्टेंस से हमारे एल्यूमिनियम का रेजिस्टेंस साठ परसेंट ज़्यादा होता है। इसको आप एक उदाहरण समझ सकते हैं, जैसे कि हमारे पास वायर है, इस वायर का अगर रेजिस्टेंस एक ओम है तो इसी साइज, तो बिल्कुल सेम इसी साइज के एक एल्यूमिनियम का वायर का जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा वन पॉइंट सिक्स ओम। तो रेजिस्टेंस के मामले में तो हमारा कॉपर अच्छा होता है। पर दोस्तों, आपको एक छोटी सी बात हमेशा ध्यान रखनी है कि हमारे रेजिस्टेंस का एक नियम होता है कि कभी भी अगर हम एरिया को बढ़ाएंगे तो हमारा जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। तो अगर हमारा ये एल्यूमिनियम का वायर है, इस एल्यूमिनियम के वायर को मैं इसी साइज के वायर को डबल कर दूं तो हमारा इस वायर का रेजिस्टेंस है वो 0.8 ओम हो जाएगा, मतलब आधा हो जाएगा। तो इस तरीके से हम एल्यूमिनियम के वायर के रेजिस्टेंस को तो कम कर लेते हैं। पर दोस्तों अगर हम ट्रांसमिशन वायर के हिसाब से अगर इनमें दूसरा मुख्य डिफरेंस को जाने तो वो आ जाता है हमारे वेट के ऊपर, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम सभी को पता है अगर हमारे वायर का वेट ज़्यादा होगा तो हमारे जो ट्रांसमिशन के जो टावर है वो टावर भी हमारे हाई पावर के लगाने पड़ेंगे। हाई पावर का मतलब कि वो टावर हमारे ज़्यादा वजन को झेल सके, तो हमारे तार का वजन जितना कम होगा उतने हमारे टावर की कॉस्ट कम हो जाएगी। तो अगर हम इधर देखें तो हमारा जो कॉपर का वजन होता है वो कॉपर का वजन ज़्यादा होता है हमारे एल्यूमिनियम के वजन से। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि हमारे पास वायर है, अगर इस वायर का वेट वन के जी है तो अगर हम इसी सेम साइज के एल्यूमिनियम का वायर का वेट देखेंगे तो वो वेट हमारा लगभग zero point zero thirty three K G ही होगा। पर जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि हम एल्यूमिनियम के वायर को डबल करके लगा रहे हैं ताकि हमारा रेजिस्टेंस कम हो जाए, तो अगर हम इसको डबल भी कर देते हैं, मतलब ये वायर की मोटाई को हमने बढ़ा दी, तो हमारा वेट फिर भी zero point zero sixty six K G ही होगा। ये अभी भी हमारे कॉपर के वेट से कम हुआ है। तो अगर हम एल्यूमिनियम के वायर को उपयोग में लेते हैं तो हमारे टावर बनाने की जो कॉस्ट है वो कॉस्ट कम आएगी, क्योंकि हमारे इस टावर को कम वजन को झेलना पड़ेगा। तो दोस्तों अब हमारा दो और मुख्य रीजन बाकी है और आपको पूरा आंसर क्लियर हो जाएगा। तीसरे नंबर का हमारा जो रीजन है वो है कॉस्ट वाइज। अब दोस्तों कॉस्ट वाइज में क्या फर्क होगा तो हम सभी को पता है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हमारे जो कॉपर की रेट होती है वो कॉपर थोड़ा महंगा होता है एल्यूमिनियम के मुकाबले। तो अगर हम कॉपर के वन के जी की रेट देखें तो कॉपर हमारा पाँच सौ रुपये किलो के आसपास आता है। पर अगर हम एल्यूमिनियम की बात करें तो एल्यूमिनियम हमको सौ से डेढ़ सौ रुपये किलो में ही मिल जाएगा। पर जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि हम एल्यूमिनियम के मोटे वायर को उपयोग में ले रहे हैं, यानी जस्ट डबल वायर को उपयोग में ले रहे हैं, तो हमारी जो रेट है ये रेट भी हमारी सौ के बजाय दो सौ रुपये हो जाएगी। तो अगर हमारे एल्यूमिनियम वायर की कॉस्ट दो सौ रुपये भी होती है तो फिर भी हमारा एल्यूमिनियम वायर कॉपर की रेट से आधी कीमत में ही आ जाएगा। इसके बाद में दोस्तों एक और मुख्य काफ़ी बड़ा रीजन है वो है इसकी लाइफ के ऊपर। जैसा कि हम सभी को पता है हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन के जो वायर होता है उस वायर को हम इंसुलेशन नहीं देते हैं। और ये इंसुलेशन क्यों नहीं देते, अगर आपको इसके ऊपर भी video चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर भी video बना दूंगा। पर अभी हमको सिर्फ इतना पता है कि इस पर इंसुलेशन नहीं चढ़ा होता है। और इसके साथ में हम सभी को यह भी पता है कि हमारे जो कॉपर के पदार्थ होता है उस पर काफ़ी जल्दी जंग लग जाती है। जंग का मतलब हमारे क्रोजन काफ़ी जल्दी आ जाता है। जैसे कि हम सभी घर के बर्तन को भी कई बार नोट करते हैं कि हमारे जो तांबे के जो भी बर्तन होते हैं उनके रंग में बदलाव आ जाता है। पर अगर हम एल्यूमिनियम की बात करें तो इसमें ऐसा कोई भी खतरा नहीं होता है, जो कि हमारे एल्यूमिनियम वायर की लाइफ को काफ़ी बढ़ा देता है। तो दोस्तों आज के इस video के अंदर हमने क्या सीखा, सबसे पहले हमने यह जाना कि हमारे कौन से मटेरियल की सबसे अच्छी कंडक्टिविटी होती है। इसमें नंबर वन पे चांदी का नाम आएगा, कॉपर, गोल्ड, फिर एल्यूमिनियम आएगा। इसके बाद में हम एल्यूमिनियम वायर को क्यों उपयोग में लेते हैं, उसके अंदर सबसे पहली चीज आ जाती है हमारा वेट, कि हमारा जो कॉपर का वेट होता है उस कॉपर का वेट हमारे एल्यूमिनियम के मुकाबले ज़्यादा होता है। दूसरे नंबर पे आ जाती है हमारी कॉस्टिंग प्राइस। अगर हम कॉपर के वायर का उपयोग में लेते हैं तो ये काफ़ी महंगा पड़ता है, पर हमारा एल्यूमिनियम इससे सस्ता पड़ता है। और तीसरे नंबर पे आ जाता है हमारी लॉन्ग लाइफ, क्योंकि हम सभी को यह पता होना चाहिए कि हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उसकी लाइफ हम सौ ईयर्स की मान के चलते हैं, मतलब वह सौ साल तक अच्छे चलनी चाहिए।
लेकिन हम सभी को पता है TRANSMISSION LINE को हम इंसुलेट नहीं करते हैं, इसके कारण हमारे कॉपर पे काफ़ी जल्दी जंग लग जाएगी, पर हमारे एल्यूमिनियम में ऐसा नहीं होता है, एल्यूमिनियम पे जंग की चिंता नहीं होती है। तो इस तरीके से हमारे ट्रांसमिशन वायर की लाइफ भी बढ़ जाती है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है। अगर आप कहीं पे ELECTRICAL या फिर मैकेनिकल फील्ड की पढ़ाई या फिर जॉब कर रहे हैं तो हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी है जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पर आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में ELECTRICAL और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे और आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतना आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाकर इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से ELECTRICAL और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए। इसके लिए आप गूगल पर जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त, और आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज हमें वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर ELECTRICAL जुड़ा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ELECTRICAL की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।